नमस्ते फ्रेंड्स, मैं उज्ज्वला आप सभी का स्वागत करती हूँ Cook with Classy Rasoi में। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ custard dessert. चलिए बनाना देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन में थोड़ा सा पानी डाला है और फुल फैट क्रीम मिल्क डाल रही हूँ, उबाल लूँगी अच्छे से। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने आधा लीटर दूध लिया है, उसी हिसाब से मैं शक्कर डाल रही हूँ इसमें। यहाँ पे मैंने तीन टेबल स्पून शक्कर ली है। दूध उबलेगा, साथ में शक्कर भी मिक्स हो जाएगी, घुल जाएगी अच्छे से। देखिए फ्रेंड्स, दूध में अच्छे से उबाल आ गई है, शक्कर भी घुल चुकी है। फ्रेंड्स, शक्कर आप अपने हिसाब से डालिए, जितना आप मीठा खाना पसंद करें। मैंने अपने हिसाब से डाली है। अब यहाँ पे दूध उबल चुका है तो इसमें कस्टर्ड पाउडर मिलाएँगे। कस्टर्ड पाउडर के लिए मैंने ये दो से ढाई spoon table spoon custard powder लिया है और इसमें मैं ठंडा दूध डाल रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स करके दूध में मिक्स कर देंगे और एकदम से नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे, वरना लम्स बन जाएँगे। पहले इसमें ठंडे दूध से अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। देखिए मिक्स हो गया है। अब थोड़ा-थोड़ा करके एक हाथ से डालते जाएँगे और एक हाथ से मिक्स करते जाएँगे इस तरह से। सॉरी फ्रेंड्स, मैंने टेबल स्पून बोला, मैंने दो से ढाई टी स्पून लिया है क्योंकि आधा लीटर दूध था इसलिए। यदि एक लीटर दूध हो तो टेबल स्पून का रखें मेज़रमेंट। बस अब इसको थोड़ा और पका लेंगे चलाते हुए, इसको छोड़िएगा मत वरना नीचे लग जाएगा। फ्रेंड्स, मैं इसमें वनीला फ्लेवर डाल रही हूँ। कस्टर्ड पाउडर मेरा वनीला फ्लेवर का ही है, पर थोड़ा सा फ्लेवर और अच्छे से निकल के आए इसलिए मैंने चार से छः ड्रॉप डाल दिया है वनीला एसेंस। आप यदि डालना चाहें तो डालिए, वरना स्किप भी कर सकते हैं, ऑप्शनल है। फ्रेंड्स, ये मैंने केसर वाला दूध लिया है जो मैं इसमें डाल रही हूँ। इससे फ्लेवर भी बढ़ जाएगा इसका और कलर भी और अच्छा हो जाएगा। बस अब ये बन चुका है, इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं गैस को बंद करके। अब इसको ठंडा होने देते हैं। फ्रेंड, जब तक कस्टर्ड ठंडा हो रहा है तब तक हमने यहाँ पे कुछ तैयारी कर ली है। यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स और फ्रूट्स लिए हैं। ये मैं बनाना को कट कर रही हूँ, बारीक बारीक काट लीजिए, जिस किसी भी शेप में आपको पसंद हो बनाना और बाकी सारे फ्रूट्स वो आप उसी तरह से काट लीजिए बारीक बारीक। यहाँ पे मैंने चेरी ली हुई है, स्ट्रॉबेरी ली हुई है, अनार के दाने भी हैं और हरे वाले और काले वाले अंगूर भी हैं, काजू, बादाम, काली वाली किशमिश और हरी वाली किशमिश और ये मेलन सीड्स, ये थोड़े पिस्ता सब ले लिया है। आप यदि इसमें और भी कोई फ्रूट्स या ड्राई नट्स यानी कि ड्राई फ्रूट्स ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, अपनी इच्छा अनुसार जो भी पसंद करें। मैंने इतना ही डाला है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कहा था कि मैं दो तरह का डेजर्ट बनाने जा रही हूँ।
सबसे पहले मैं ड्राई फ्रूट्स वाला बना के बता रही हूँ आपको। और जो मैंने ड्राई फ्रूट्स के लिए लिया है, ये हल्का गुनगुना है क्योंकि हमें गुनगुने वाले की ही ज़रूरत है। अब इसमें मैं खाली ड्राई नट्स, ड्राई फ्रूट्स ही डालूँगी। ये मैं बादाम डाल रही हूँ एक टीस्पून और ये ब्लैक किशमिश चार से पाँच। आप काट के डालना चाहें तो काट के डालें, मैंने ऐसे ही डाल दी हैं। ये मेलन सीड्स, ये काजू के टुकड़े एक टीस्पून और ये ग्रीन वाली किशमिश एक टीस्पून। ये रेड चेरी है ड्राई वाली एक टीस्पून। ये बादाम है, वो सॉरी पिस्ता है ये। अब फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने ड्राई वाले टोस्ट लिए हैं, देखिए, और एक प्लेट में सेट कर दिए हैं। अब इसके ऊपर जो मैंने कस्टर्ड बनाया है, इसको गरम-गरम ही डालेंगे, बहुत गर्म ना हो, गुनगुना ही हो, ताकि ये सारा एब्जॉर्ब कर सकें। देखिए इस तरह से पूरे पे पोर कर दें। फ्रेंड्स देखने में सुंदर लग रहा है, ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। इसको चारों साइड से ढक दें टोस्ट को। बस अब इसको फ्रिज में रख दें ठंडा होने के लिए और ठंडा ठंडा सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगता है। चलिए इसको फ्रिज में रख देते हैं और तब तक दूसरी वाली डिज़र्ट देख लेते हैं कस्टर्ड की। फ्रेंड्स अब देखिए जो ड्राई फ्रूट्स वाला कस्टर्ड बचा है उसी में मैं जो बचाया हुआ कस्टर्ड था वो भी डाल दे रही हूँ ताकि इससे दूसरी रेसिपी तैयार हो सके। और फ्रेंड्स हमने यहाँ पे जो भी फ्रूट्स काटे थे वो डाल देती हूँ। ये मैंने स्ट्रॉबेरी ली है दो टेबल स्पून, ये दो टेबल स्पून एप्पल है, मैंने छिलका सहित काटा है, आप चाहें तो बिना छिलका का भी ले सकते हैं। ये मैंने दो टेबल स्पून बनाना है मेरा, और ये हरे वाले अंगूर हैं दो टेबल स्पून। मैंने सारे ही फलों को दो टेबल स्पून की क्वांटिटी में लिया है, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये काले वाले अंगूर हैं और ये अनार के दाने हैं एक टेबल स्पून। बस अब इसको मिक्स कर लेते हैं यहाँ पे और देखिए फ्रूट कस्टर्ड तैयार है। तो है ना फ्रेंड्स कितना आसान बनाना। और बस अब इसको फ्रिज में रख दीजिए, ठंडा ठंडा एंजॉय कीजिए। चलिए इसको फ्रिज में रख के इसे भी ठंडा कर देते हैं। देखिए फ्रेंड्स जो मैंने ठंडा करने के लिए डिज़र्ट रखा था ये मैं ले आई हूँ और बहुत ही अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब मैं यहाँ पे इलायची पाउडर डाल रही हूँ क्योंकि ये मैंने टोस्ट से बनाया है इसलिए थोड़ा और फ्लेवर इन्हेंस होके आएगा इलायची पाउडर से। और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स भी डाल देती हूँ। यहाँ पे मैंने काजू, बादाम और पिस्ता ही लिया है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना? बस फ्रेंड्स, खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए मैं आपको उठा के दिखाती हूँ। देखिए पास से कितना टेस्टी लग रहा है। सच मानिए फ्रेंड्स, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। चलिए अब दूसरा दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, फ्रूट कस्टर्ड भी तैयार हो चुका है और बहुत ही अच्छे से ठंडा भी हो गया है। आप जैसे चाहे इंजॉय कीजिए इसको। है ना मज़ेदार रेसिपी? एक डिज़र्ट से दो रेसिपी बन के तैयार हुई हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, ऑल पर क्लिक करें ताकि अगला नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल सके। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।